दोस्तों, देखने में तो ये आप लोगों को बड़ा ही आसान लग रहा है, पर फिर भी कुछ बातें हैं जो ध्यान में रखनी ज़रूरी है। ये हमने लिए एक बाउल sweet corn, जिसके अंदर हमने ये हाफ स्पून नमक ऐड कर दिया था। उसके बाद उसको बॉईल करने रख दिया था और इधर दो प्याज गार्लिक को चॉप चॉप कर लिया। इधर पैन में हमने डेढ़ चम्मच तेल ऐड कर दिया और इसमें हम ऐड कर देंगे गार्लिक। 10 से 15 सेकंड भुनने के बाद इसमें हम ऐड कर देंगे प्याज। प्याज को हम पूरे पूरे डेढ़ मिनट तक सिर्फ भुनेंगे, यानी कि सोटे करेंगे, इससे ज़्यादा मत करना। आप लोगों को दिखेगा ज़्यादा देर तक हम लोग इसको सौटे कर रहे हैं, बट गैस उस टाइम हमारी ऑफ है। तो इसको मैंने थोड़ा सा डेढ़ से मिनट में गैस ऑफ कर दी थी। अब ये sweet corn हम ऐड कर रहे हैं इसमें जो हमने बॉईल करे थे, और इस टाइम भी हमारी गैस ऑफ है। बस हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है। और इधर हम डाल देंगे one spoon green chilli sauce. इसको अच्छे से ऐसे मिक्स कर लो। और इसमें अब बारी है मसाले ऐड करने की, जिसमें हमने डाले हैं oregano एंड chilli flakes. दो पैकेट oregano के हैं और एक पैकेट chilli flakes का है। थोड़े से मसाले आप ज़्यादा बढ़ा सकते हैं आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। ये हम बनाने जा रहे हैं Nachos Machos चाट, जो कि बड़ी ही आसान है, पर कुछ बातों का हमें ध्यान रखना है। जैसे कि क्या होता है, अगर हम Nachos चाट बनाने जाते हैं तो हमारे जो नाचोस है वो सोगी से हो जाते हैं, क्रिस्पीनेस नहीं रहती उनमें, ठीक है। तो उसके लिए हमें एक बातों का ध्यान रखना है कि जो भी हमारा मसाला है वो हम अलग तैयार कर ले और फिर उसके बाद चिप्स में बस हम ऐड कर दें। इधर मैंने तीन फ्लेवर के चिप्स लिए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। इधर हमारी गैस ऑन नहीं है दोस्तों, आप लोगों को गलत फहमी हो सकती है। तो इधर गैस हमारी ऑफ है, सिर्फ हमने ये इसको पैन में मिक्स कर लिया है अच्छे से, और जो हमने मसाला रेडी करा था वो इसमें ऐड कर देंगे। ये रेसिपी मैंने कहीं देखी थी और मुझे माइंड में आया था कि हो सकता है इधर हमारे चिप्स सोगी हो गए हो, बट उस वीडियो में नहीं थे, तो मैंने ट्राई करने का सोचा। और टू बी ऑनेस्ट इधर एंड तक आते आते चिप्स थोड़े से सोगी हो गए थे। तो उसके लिए आप लोग क्या कर सकते हो, जो ये हमने मसाला रेडी करा है प्याज sweet corn वगैरह वाला, इसी के अंदर आप cheese ऐड कर दो। उससे क्या होगा, हमारे Nachos जो है, चिप्स जो है क्रिस्पी क्रिस्पी रहेंगे। और ये डिश बिल्कुल थम्स अप वाली है, मतलब कि इसको बनाओ और ज़रूर ज़रूर खाना। इसको देखो, हम जैसे ये cheese ऐड कर रहे हैं ना, इसके बाद हमने इसको थोड़ा सा ढका। गैस इधर मैंने एक ही मिनट के लिए ऑन करी थी और बस ऑफ कर दी थी, और स्टीम से ही फिर मैंने cheese को मेल्ट होने दिया ताकि हमारे चिप्स ज़्यादा सोगी ना हो। बट फिर भी चिप्स सोगी हो गए थे और cheese तो मेल्ट हो ही गई थी, बट cheese मेल्ट होने के साथ साथ चिप्स भी क्रिस्पी क्रिस्पी रहते तो ही मज़ा आता। देखो यम्मी तो लग रहा है, है ना।
तो इसको जैसे मैंने आपको बताया है वैसे बनाना और फिर इसको हम गार्निश कर देंगे थोड़ा सा धनिए के साथ और नींबू निचोड़ दो और इसको एंजॉय करो। ये आपको क्या पिक्चर्स क्लिक हुई है इंस्टा पे दिखे।